हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आप अपने phonepe पर एक से ज़्यादा bank account को कैसे ऐड कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों, बहुत सारा टाइम में हमको एक से ज़्यादा bank account को ऐड करने की ज़रूरत पड़ती है। तो दोस्तों, इसी तरह आप चार पाँच bank account को अपने phonepe पर ऐड कर सकते हैं। तो जैसे कि दोस्तों, phonepe पर कैसे अपने अकाउंट बनाना है उसका कंप्लीट एक वीडियो में बनाकर अपलोड कर चुका हूँ मेरे इस चैनल पर। अगर आपने अभी तक अपनी phonepe पर अकाउंट नहीं बनाया तो phonepe पर कंप्लीट एक अकाउंट कैसे बनाना है, अपने bank account को कैसे ऐड करना है, उसका एक कंप्लीट वीडियो आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। आप उस वीडियो को देखकर phonepe पर एक कंप्लीट अकाउंट बना सकती हैं फुल केवाईसी के साथ। तो दोस्तों, phonepe पर एक से ज़्यादा bank account को कैसे ऐड करना है ये जानने के लिए मेरे साथ बने रहिए और वीडियो को प्लीज़ एंड तक का देखते रहिएगा। तो दोस्तों, phonepe पर एक से ज़्यादा bank account को ऐड करने के लिए सबसे पहले आप अपनी phonepe ऐप को ओपन करेंगे और जैसे आप अपनी phonepe ऐप को ओपन करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको तीसरा ऑप्शन देखने को मिलेगा टू सेल्फ अकाउंट, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपकी phonepe पर पहले से जितना bank account ऐड है सभी का लिस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर एक नई bank account को ऐड करने के लिए यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ऐड न्यू bank account, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर सभी बैंक का लिस्ट ओपन हो जाएगा। इस लिस्ट से आपका जो भी bank account को आप ऐड करना चाहती है उसी बैंक का नाम आपको यहाँ पर ढूंढना है। अगर आपका बैंक का नाम यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है तो यहाँ पर आप सर्च पर क्लिक करके यहाँ पर आप अपने बैंक नेम लिखकर सर्च कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों ये फाइंडिंग होगा, जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ये सक्सेसफुली हो चुका है, ठीक है। उसके बाद में अगर आपका इस bank account पर यूपीआई आईडी पहले से ही बना हुआ है तो इसी तरह का पेज आएगा, लेकिन अगर आपने अभी तक यूपीआई पिन नहीं बनाया तो यहाँ पर इस तरह का नहीं आएगा, ठीक है। आपके सामने इसी तरह का आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो एटीएम कार्ड है उसी एटीएम कार्ड का नंबर होता है, उसमें से लास्ट सिक्स डिजिट नंबर आपको यहाँ पर डालना है। यहाँ पर आपका जो एटीएम कार्ड है उसका यहाँ पर एक्सपायर डेट को डालना है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर आप मंथ डालेंगे, यहाँ पर आप ईयर डालेंगे। उसके बाद में यहाँ पर आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। तो प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। इस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है। अगर आपका सिम कार्ड इस मोबाइल पर है तो यहाँ पर ये जो ओटीपी है ये ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा और उसके बाद में यहाँ पर आपको एक यूपीआई पिन बना लेना है, ठीक है। फिर से इस यूपीआई पिन को आपको यहाँ पर नीचे कंफर्म करना है और यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो bank account है ये सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा, साथ ही साथ आपका एक यूपीआई पिन भी बन जाएगा, ठीक है। और अगर आप जिस bank account को ऐड करना चाहती हैं इस पर आपने यूपीआई पिन पहले ही बना लिया तो यहाँ पर ये ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आपके सामने इसी तरह का पेज आएगा, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा अकाउंट ऐड सक्सेसफुली, ठीक है। तो दोस्तों इसी तरह आप बहुत ही आसानी से अपनी phonepe पर एक से ज़्यादा bank account को ऐड कर सकते हैं।